हेलो मारू नाम जे मयूर चोहान तमें मनें चल्लो दिवस अने करसंदास पेंड यूज जेवी गुजराती फिल्म मां अभी नहीं करता जोए वह शे अत्यारे वाद करवी छे आराध्या क्लासिस नी जहां बोड गुजकेट जे डबली अने नीट जेवी एक्जामनी तईया अरियो एककच जग्या पर धाई जे अने आराध्या क्लासिस सादे मारा मितरजे अलकेश बारोट ए जोड़ा एला जे तो है मने खुऑ खुब सुपकामना ओ अने जोई आराध्या क्लासिस टेंक यू अलो बच्चा लोगों कैसे हो बढ़िया चलिए मेरा नाम है अलके सर प्रॉम आरदे क्लासिस सिटी एम एमदाबाद आज हम बहीं जो सब्सिटुशन मैथड है उसके प्रॉब्लम सम्स लेके आये हैं प्रॉब्लम सम्स लेके आये हैं यह प्रॉब्लम सम्स है तगड़ा वाला दोस्तो इसका तीसरे का चौथा कोश्चन है बहुत लेवल बाते होने वाली है यह समझाने से पहले थोड़ा दोस्तो मैं तुम्हें साइड में फंडा फोकस पर लेजाना चाहता हूं बोलीए फंडा फोकस तो चला रहा हूं बाकी बोलीए क्या आल चल लेए नै बढ़ियां एकदम तबित पांई रेडी नहां बस बस यही तो छी और रहां मौच कर रहे हम तो क्या बात कर लेगा एक तम फुल फुल मौज है ना आप चलसा करो चलसा करो चला जा बई अब मैं यह फंडा फोकस ले रहा हूं तेरा ओके लेट स्टार्ट दोस्त में यह बोल सकता हूं जब का आप कभी टेक्सी में बैठते हो ना कभी कोई भी टेक्सी का नियम क्या होता है बहुत सारी टेक्सी में ऐसे नियम होते हैं टेक्सी रे कारवार में बैठते हो ना हां किसी भी कंपनी का कार मंगा देते हो फॉन से ओ लोका यह मतलब यह है मानलों कि भी तू एक बार टेक्सी को रोका ना फिर अंदर बैठ या बैठ के एक मिनिट में थोड़ा आगे उतर जा वो तेरा प्रॉब्लम है तूने टेक्सी को रोका अंदर एक बार बैठा ना खाली तो तो तेरा फिक्स चार्ज हो गया 5 रूपीज और वो तुझे देना ही देना ए ठीक है रेंडमली ले रहा हूँ 5 रूपीज अर दूसरा क्या होता है पर किलो मीटर चार्ज यह दो टाइप के दोस्तों चार्जेस होते हैं टेक्सी में तुने गाड़ी रोका मतलब तुझे 5 रूपे देना ही ठीक है अंदर बैठ सीट प पर किलो मिटर और फिर आप अंदर बैठ गए तो वो बूलेगा एक किलो मिटर बैठ होगे एक किलो मिटर तक आगे जाओगे तो आपको पर किलो मिटर 12 रूपीज चार्ज करना पड़ेगा 12 रूपीज देना पड़ेगा समझ रहा बात को टेक्सिम बैठ गया मतलब 5 रूप तो 10 km 12 रूपया तो 10 km का 12 रूपया तो 10 km का 120 रूपया तो तुझे कितना देना पड़ेगा 120 रूपया नहीं सर 105 प्लस 120 मतलब आपको कितना देना है 135 रूपया समझ रहा है चल और नॉर्मल एक समवर लेता हूं ऐसे बही रिक्षा वाला है टैक्सी वाला है जो भी है फिक्स चार्ज बोल रहा है सात रूपया मान ले और बोल रहा है 1 km का 10 रूपया ठीक है चल तू ऐसा 5 km बैठा अंदर तो 5 km का 10 रुपे के इसाप से कितना हुआ 50 रुपिया हुआ तो तरको टेक्सी वाले को कितना देना पड़ेगा सर यह 7 और यह 50 कितना हुआ 57 रुपीज हुआ भajया समझ रहा है कि नहीं समझ रहा है तो देख दोस्तों वो ही बात या भी मैं करने वाला हूँ वेरी नाइस चलिये चलिये से पढ़िए अब क्वेश्चिन पर आप हो गया रहे दो सेकिंड का काम है चल मैं हूँ ना The taxi charges in a city consist of a fixed charge A taxi charges in a city consists of a fixed charge together with the charge for the distance covered आ गया कौन-कौन से charges लेती हैं एक तो fixed charge together with the distance covered चार्ज for the distance covered दो टाइप के charges लेती हैं कौन-कौन से बोलिए यहाई यह राज रहे है fixed charge और charge for the distance cover बोल समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो चलिया आ जएए तो अब यहाँ पर कुछ दिया नहीं है उसने कि fixed charge कितना ले रहे है पर किलोमेटर कितना ले रहे है सिद्ध क्या बोला है for a distance 10 km the charge paid is 105 किसी ने 10 km के लिए 105 रुपे दे दिये यह कैसे हुआ सर फिर आगे बोला है 15 km के लिए 155 रुपया दे रहा है ऐसा करके कुछ मुझे पूछा है तो देख पहले fixed charge पता नहीं है fixed charge is equals to x रुपेज and charge for distance covered per km यह तो distance covered और per km is y रुपेज यह बूल सकता हूँ मैं है ना ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है सर ओके चले fixed charge कितना हो गया x रुपेज और charge per km कितना हो गया y रुपेज शांती जाओ अपनी यह वाली बात करूँ तुझे पता जल जाएगा fixed कितना x और per km कितना y ध्यान से सुनना अब क्या बोल रहा है देख तो अब शांती से सुन for a distance of 10 km 10 km तो देख भई एक किलोमेटर का y है तो 10 km एक किलोमेटर का y है तो 10 km का कितना हुआ 10 y हो गया तो कितना पैसा देना पड़ेगा उसे ये और ये दोनों साथ में x प्लस 10 y कितना दिया उसने 105 रुपाइया तो समझ लाएके ना आए ये आपका equation बन रहा है बोलिए समझ में आ रहा है clear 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 समझा रहा हूं खाली आपको समझा रहा हूं equation बनाते रहेंगे बोलिए दन है तो बोलिए charge for the 10 km कितना हुआ fix जो था x और 1 km का y रुपीज मैंने suppose कर लिया है मुझे पता नहीं ये सर कितना है देखो ये रिदम आपको समझ में आया इसमें x है इसमें y है x और y 1 km का y है वो कितना km बोल रहा है 10 km बोल रहा है तो ये रहा 10 km का कितना 10 y हो गया 1 km का y तो 10 km का 10 y दोनों मिला के चार्ज देना पड़ेगा x ये भी और 10 y ये भी दोनों का मिला के उसने कितना दिया 105 रुपईया 105 रुपईया अब बोल रहा है 15 km के लिए कितना 105 रुपईया बोलो भी 15 km के लिए तो x प्लस 15 y लिखो हाँ हाँ सर बराबर है x तो fixed charge है वो तो आने वाला ही है और 1 km का y है तो 15 km का कितना 15 y उसका total मिला के उसने कितना दिया है 105 रुपईया बोलो ये 2 equation आ गए कि नहीं आ गए कितना simple काम हो रहा है कितना simple अब बोलो दोनों को substitution method से लड़ाएंगे हम फिर आगे पड़ेगे what are the fixed charges and the charge per km यहां तक ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है इसमें practice के लिए दो 20 km का charge कितना है तो x plus 20 y 25 km का कितना x plus 25 y कितना है 30 km तो x plus 30 y ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ओके चला आजा substitution method by using substitution method from equation बन x को एरो बना x को एरो बनाओ या x को एरो बनाओ बंद रहा है x एरो ठीक है बोलो clear है ना clear है हाँ चला जा तेरे जा कौन हो अब x को keep और substitute x in equation 2 चला जा 105 minus 10 y plus 15 y is equals to 155 तो देखिए minus 10 y और plus 15 y 5 y और ये 155 minus 105 ये हो गया 50 y is equals to 10 बोलिये डन है डन है keep this y in equation 3 तो x कितना रहा है 105 minus 10 और y भी 10 105 minus 100 मतलब 5 x आ गया 5 y आ गया 10 बोलिये डन है कोई issue नहीं है ना ठीक है बोल काम हो रहा है तेरह समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो आ गया ना दोस्त तो बोल सकता है fixed charge मतलब x कितना 5 रुपईया और per kilometer charge y भरा बोल दस रुपईया आ गया कि नहीं आ गया तरह question पूरा हो गया what are the fixed charges आ गया fixed charges क्या था x is equals to 5 ठीक है और per kilometer charges per kilometer मतलब y per kilometer मतलब y कितना आ गया भाई 10 आ गया ठीक है चौल अब क्या पूछ रहा है देखना how much does a person have to pay for traveling a distance 25 kilometer 25 kilometer के लिए बूलिए ये करूँगा या नहीं करूँगा सही बोल देना दोस्त मजाग नहीं करना yes sir x plus 25 y है न क्यों भई fixed charge x तो है 10 km था तो 10 के लिए क्या किया था x plus 10 y 15 km था तो क्या किया था x plus 15 y तो अब आगे है न 25 km के लिए x plus 25 y x कितना 5 y कितना 10 5 plus 200 मतलब 255 रुपया समझ रहा तो ये दोस्तों ये बाते होती है नहीं बोलो तकड़ा क्वेश्चन है बहुत लंबा क्वेश्चन था टाइम भी लगा तेकिन आप बोलिया आपको समझ में आया कि नहीं है तो ये पक्की बात है ना पक्की बात पक्की बात थैंक यू वेरी मच तो ऐसे प्रैक्टिस पेपर दे रहा हूं तेंशनन लिए नगी निर्ण ठाव चल पेजर ने आया समलेता हूं चर्ण ये पेज चेंज हो चुका है और नेरा क्नली पर सुस्अम्क रिधा अब देंगिए यह भी सब्सेश्टिशिं मैथड में problem sum है तगड़े तगड़े problem sums ले रहा हूं मैं तगड़े तगड़े problem sums है exercise 3.3 का तीसरे का 5 वा है exercise 3.3 का तीसरे का 5 वा question है चलिए start करें fraction वाले questions आपने 9 में शाहिद देखे हूं दो मिट ये side में रखता हूं funda focus लेता हूं तो आपको जल्दी से समझ में आएगा कि funda focus लेता हूं तो आपको जल्दी से समझ में आएगा ठीक है funda focus क्या है मेरा आज का दोस्तों मालू मेरे पास numerator 5 है और denominator 7 है तो required कि fraction क्या हो गया वो निमबर क्या हो जाएगा सर तो numerator upon denominator हो गया 5 by 7 खेक है मान लो की numerator मान लो की numerator x है और denominator y है तो आपका require fraction क्या हो गया fraction is x by y समझ में आ रहे बिड़ा clear है बाते clear हो लिए बाते okay thank you thank you clear है clear है clear है sir तो अब मैं सम स्टार्ट करता हूं दो मिंट का काम है अच्छा इसमें और थोड़ा फंडा देता हूं चलो यह फ्रेक्शन यह है ठेक है अब इस फ्रेक्शन में numerator में दो एड कर दू तो तो x plus 2 इसमें क्या है denominator में भी 2 एड कर दू तो sir y plus 2 हो जाएगा सिंपल है मालो इस परेक्शन में जो numerator है इसमें इसमें 3 माइनस कर दू चलो माइनस 3 और डिनोमिनेटर में भी 3 माइनस कर दो माइनस 3 समझ वारत ऐसे हो सकता है ताम जांग ठीक है ठीक है तो अब जो कुश्चन लेने जाला मालों इस पर ही बेज्ड है इस पर ही बेज्ड है चलिए देखता हूं जोस्तों क्या हो रहा है अब फ्रेक्शन बेकम्स 9 मैं दि दीनोमिनेटर सम्धिनानी थे जांति से ख्रेक्षें की बात कितू ए तो यह पिर लिखना पड़ेगा आपको एक्जाम में परदेगा is equals to x and denominator of the fraction becomes y okay so hence the required fraction is x by y clear हो रही है बात है clear हो रही है चल अब आ रहा है अब यह जो है मैन है a fraction becomes 9 by 11 fraction 9 by 11 हो जाता है कब when 2 is added to numerator and denominator both तो numerator में जब 2 add करता हूं denominator में जब 2 add करता हूं तो आपका यह fraction का value क्या आ जाता है 9 by 11 हो हो सर इतना simple है क्या तो फिर from ऐसा लिख देना from given data ठीक है from given data क्या आएगा समझ में रहे है clear है बात है तो ही आगे बढ़ दो ना रहन दे ठीक है हाँ fraction becomes 9 by 11 fraction 9 by 11 हो जाता है कब when 2 is added to both the numerator and denominator ठीक है इतना question पढ़ लिया तो देख नुम्रेटर में 2 add किया denominator में 2 add किया तो फ्रेक्शन का value क्या जाएगा 9 by 11 दो में चांतर है कि आगे में बढ़ता हूं लेकिन यह solve कीजिए पहले यहाँ पे यहाँ पे 11 x plus 2 9 y plus 2 11 x plus 22 11 x plus 22 9 y plus 18 है ना चले 11 x plus 9 y इधर जाएगा तो minus 9 y is equals to 18 minus 22 मतलब minus 4 यह आपका equation बन बन रहा है बोलिये clear है बाते समझ में आरी है बटा clear है बाते है ओके no issue no issue चला आजा similarly here it is given यहाँ पे यही पे देख लेते हैं later 3 is added to both numerator and denominator it becomes 5 by 6 अब जब numerator डिनोमिनेटर में मैं 3 add करता हूं x plus 3 y plus 3 तो fraction क्या बन जाता है 5 by 6 बन जाता है 5 by 6 clear है clear है सरेक दम चंचनाट level का clear है कौन सा level का चंचनाट level का इतर चला में उतर चला 6 x plus 3 5 y plus 3 चलो जाने दो 6 x plus 18 5 y plus 15 5 y सामने minus 5 y 15 है minus 18 सामने minus 3 बोलिये डन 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 प्रोब्लम है क्या प्रोब्लम नहीं है ना चलों तो यह दोनों equation आपके पास आया गए अब तो दो substitution method में तो तो master हो गया रहे master blaster है क्या बात करता है है ना चला जाए ठीक है आगे बढ़े लाइश में की नहीं बढ़ना है या सर उसी के लिए हमारा जहनम हुआ है चली आ जाएगे अब दोस्तों बाइगे सब्स्टिटुशन method के लिए हम आगे बढ़ेंगे चलीए बढ़े सब्स्टिटुशन में आप क्या करोगे from equation 1 आप equation 1 या 2 जिसको लडा ना उलडा सकते है ठीक है ना चलीए बढ़े चोरतार लेवल की गर्मी हो रही है अरे इसी कभी अब आ जाता रहे अंदर चला जा ठीक है ठीक है चल from equation 1 टू तेरको जो सही लगता है equation 1 11x देखे रहा 11x is equals to minus 9y सामने जाएगा तो plus 9y और यह minus 4 तो था ही तो x is equals to 9y minus 4 by 11 equation 3 हो गया चलबे keep x in equation 2 9y minus 4 by 11 minus 5y minus 3 ठीक है आराम चे कोई इस्यू नहीं है और को उतावल भी नहीं एक आ जाना है मामा के गर पे नहीं चलो 6 कोई दार 54y नहीं सिखजा ठीक है और minus 6 24 ठीक है good very nice यह 11 इसके पास जाएगा minus 55y यह 11 इसके पास जाएगा minus 33 ठीक है आजा चल 54y minus 55y minus y और यह minus 33 सामने है यह minus 24 सामने जाएगा plus 24 minus y इसली जा रहा हूँ नहीं एक दम so 54y minus 55y minus y minus 33 था यह minus 24 सामने जाएगा तो plus 24 यह minus 9 बचा so y is equals to 9 बोल इतना easy काम है now keep y in equation 3 चलिए आज यह बई x is equals to 9 9 minus 4 by 11 9 9 जा 81 81 minus 4 81 minus 4 कितना बोलिए बाइ 11 7 7 कितना हो गया बोलिए x is equals to 7 x is equals to 7 clear clear okay हो रहा है समझा आ रहा है जबको ठीक है so finally find the fraction बोला है यहां पर जगा मारवाड़ी है तो यूज कर लेंगे हम देखे ना find the fraction बोला है ना fraction किया था x upon y x कितना है 7 y कितना है 9 that's it ठेक है verification करना है आपको कि you are right or wrong चाल verification करना है तो देख ले equation 1 में क्या बना था verification करवाता हूं तो अच्छा त्रको याद रहेगा x plus 2 upon y plus 2 इसका answer कितना आना चीए 9 by 11 आना चीए यह ना चला जा x कितना 7 plus 2 y कितना 9 plus 2 तो यह कितना हो गया हो गया 7 plus 2 9 by 11 बुल verified ना तो फिर एक्जामें तो ऐसे find कर सकता है हाँ इस पर से भी देख ले हाँ इसमें भी रखके देख ले तो 5 by 6 से अंसर आएगा यह verification करना नहीं हो फोलो डाइन विटा clear है clear है चलो दो मिंट में पेज चेंज परके नहीं समदेता हूं चालो विटा अवे पेज चेंज हो चुका है पेज चेंज हो चुका है पेज थ्री पार्ट 9 ठीक है सेम यह exercise 3.3 का तीसरे का छटा question है ठीक है यह चाहिए question दिख रहा है मुझे age वाला question है age वाले question हमने आगे ले लिए हैं तो कोई ज्यादा समदाने की जरूरत नहीं आगे वाले वीडियो में हमने बाते की लिए ठीक है यहां पर पढ़ लीजे जले पर फाइयर आफ्टर आफ्टर फाइयर दो एज ओफ जैकॉब विल भी थ्री टाइम्स डैट ऑफ हिज सन जैकॉब का एज उसके सन के एज से थ्री टाइम है ऐसा बोलना जा रहा है लेकिन हम को क्या करना पड़ेगा उसके लिए सपोज बृष्ट तरुष्ट एज औफ जैकॉब जाब इसक्ति एजडि प्रेज एजच और हमिन्सदीम याज अज़म कर देख डेज है त्यों ऩासर्ट आ त्टेजρχें अब canım一 और ने ना बोल बात कर रहा है हमको आपको shortcut funda याद हो तो यह present यह after और यह before यह तो ego यह वाली बाते हो चुकी हमारी present में जैकॉब का age x है और उसके sun का age है y ठीक है जैकॉब का तो पांच साल बाद में कितना होगा इसका x plus 5 होगा इसका y plus 5 होगा पांच साल पहले कितना होगा x minus 5 y minus 5 यह short की तो हमारे पास हाई ना तो मुझे कुछ करवान की जरूरत नहीं यह short की है अपने पास ठीक है दो मिंट रोगे अब मैं पढ़ता हूँ शांती से तो पांच साल के बाद एज ओफ जैकॉब अलेकिन बोर्ड में ऐसा लिखना पड़ेगा आफटर 5 यह एज ओफ जैकॉब जैकॉब डाद प। अब पड़ क्या पड़ रहा है पितरि ना देट विजशन जो इज लो गाद जो जैकॉब का एज है x plus 5 ठीक है उसका age उसका जो sun का age है उससे 3 गुणा है मतलब 3 times है age of Jacob कितना है 5 सल बाद x plus 5 और उसके sun का age कितना है y plus 5 उससे उसके sun की age से उसका 3 गुणा age है 3 times है तो 3 यहां पर multiply करें 3y plus 15 x minus 3y is equals to 10 डाने भी टा क्लिया रहे x minus 3y 15 minus 5 मतलब 10 चला जा अब 5 year ago मतलब पहले before 5 year यह रहा system age of Jacob is equals to x minus 5 years age of age of his son y minus 5 years ठीक है अब क्या बूर रहा है 5 year ago Jacob's age was 7 time that of his son जो Jacob का age है वो 7 time है उसके sun चाए ठीक है x minus 5 minus 35 minus 35 minus 30 ठीक है यह रहा 1 और 2 ठीक है अपने हिसाब से आप इस sum को करियेगा कोई इस्यू अभी आप पे छोड़ दिया हूं ठीक है so what are the their present ages तो यह रहा present x और y है तो आप x और y है हम से substitution method से find कर सकते हो बूलिये done है कोई इस्यू नहीं है ना चरिये ठीक है ठीक है next video में मिलते हैं और दूसरा बैचो पढ़ा रहे पढ़ा ही किया किजिए ठीक है तब तक के लिए मिलते हैं टेक केर बाई बाई यह एकच प्लेप्टम नी नीचे बॉड, गुषकेट, जे डबली अने नीट नामनी एक्जामनी तईयर यह बहु सुन्दर रिते कराऊ माँ बचे अना क्लासिस साथे मारा बहुज अंगत मित्र अलकेस बारोड जोडाए ना चे तो यह एमने खुबच-खुबच शुक्काम नाओ अने उन तब म्रे बजा ने बहुज विनेंधी करूच प्लीज जोइन आराद्या क्लासिस